नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आशा करती हूं कि आप सब अपना ध्यान रख रहे होंगे आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कने वाली हूँ न्यू मेकप रिलीजिस के बारे में ये है Will I Buy It वीडियो और मेरे चैनल पर Will I Buy It शीरीज मैंने रिसेंटले शुरू किया है ये सीरीज सेमेंता मार्च ने शुरू की थी उन्होंने सबसे पहले इस तरह की वीडियो को अपलोड किया था और शेयर किया था हम सबसे एन इस वेरी नाइस सीरीज इसलिए मैंने अपने चैनल पर सोचा कि मैं भी इस सीरीज को लाओं और आपके साथ शेयर करूँ तो अगर आपको जाना है कि मार्केट में कौन से नए प्रोड़क्स रिलीज हुए हैं और मैं उन प्रोड़क्स में इंट्रेस्टेड हूँ या नहीं तो चलिए आगे बढ़ते हैं और वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले शुरू करते हैं सुवा ब्यूटी से सुवा ब्यूटी दो डिफरेंट के क्लाइनर्स रिलीज कर रहे हैं और नाम रखा है हैं उन्होंने डूडल्डू और डूडल्डी हाई ट्राफेक्स ड्यूज ग्लोड अंडर यूवी लाइट, मॉच प्रूफ, ट्रांसोर रिस्टेंट, ओपेक, फोमिलेशन, कुरिटी फ्री, वीगन, 16 डॉलर्स इज तो ये डूडल डू जो है वो है UV blue yellow combination of neon blue and yellow डूडल डी जो है UV pink orange combination of neon pink and orange तो recently ये launch हो गए है और बहुत ही अच्छे और attractive दिख रहे हैं ये डूडल करके इनका already एक cake liner release हुआ था कुछ समय पहले जो कि black and white combination का था और I believe उसी collection में ये shades add हुए है and these shades are looking really nice however मेरे पास already neon orange, neon pink, neon yellow ये shades available है Suva Beauty से ही और blue नहीं है इतना neon blue मेरे पास है नहीं कोई बात नहीं मेरे पास बाके तीन shades और ये हैं तो maybe अब समझ गया हूँ कि मैं इस product को purchase नहीं करने वाले हूँ It's a good thought कि आपको दो products एकी pan में मिल रहे हैं ऐसे products को use करने का फाइदा ये है कि अगर आप ध्यान से use करेंगे तो आप दोनों colors को use कर सकते हैं और easily eyeliners draw कर सकते हैं या फिर आप जो भी करना चाते हैं इन products के साथ creatively वो कर सकते हैं यहां पर chances यह होते हैं कि आप mix करेंगे जैसे yellow और blue है आपने उनको mix किया तो एक color बन गया पर इट can get messed up as well I feel so overall मैं प्रॉडक को purchase नहीं करने वाली हैं क्योंकि मेरे पास ये shades और मुझे सुवा ब्यूटिक लाइन बहुत जादा अच्छे लगते हैं चुकि मेरे पास और ये shades हैं and I love using those shades तो point ही नहीं है कि मैं ये newly released cake liners use करूं या purchase करूं so I'm not going to buy it तो अब हम बात करते हैं two-faced की two-faced जो है वो new collection launch कर चुका है वो है teddy bear collection और इसमें आपको मिल जाएगा lip injection extreme bee sting lip plumper in bee sting teddy bear it all eyeshadow palette जो की $45 का होगा और lip plumper जो है वो आपको $29 का मिल जाएगा और teddy bear it all bronzer which will detail for or which details for $32 to be honest अगर मैं eyeshadow palette की बात करूं तो मुझे eyeshadow palette बिलकुल भी attractive नहीं लग रहा है moreover वो जो teddy का embossing है चाहे वो palette के cover पर हो या फिर eyeshadow पर हो I'm not really liking it और plus जो shade range है बहुत ही जादा प्ला है I really don't want to bash anyone and I'm not really bashing anyone it's just that Too Faced as a brand it's not doing anything attractive at least according to me क्योंकि मैं पास Too Faced का chocolate gold palette है and I absolutely love it मैं उसे बहुत ही अच्छा मानती हूँ क्योंकि उसके जितने भी shades मैंने उसके हैं वो मुझे अच्छी quality के लगे pigmented हैं और blendable भी है तो shade wise भी अगर मैं यहां बात को तो shade range भी attractive नहीं लग रहा है it's a very neutral palette और ऐसे shades मेरे पास already है plus lip injection की बात करूं तो मुझे lip injection lip plumpas use करना बल्कुल भी पसंद नहीं है I have heard so many stories कि lip injection यूज किया और swelling हो गई बुरी तरह से या फिर वो गलत तरीक इससे react कर गया और यह सब मुझे बिल्को भी पसंद नहीं है so I am not really experimental with my lips इसलिए मैं बहुती basic product यूज करती हूँ जो कि है lip balm lip injection यूज करके lip plump करना मेरा style नहीं है so I am not interested बात करूं ब्रोंजर की जो कि ब्रोंजर कम highlighter लग रहा है तो हां कुछ लोग होते हैं जिन्हें shimmery bronzers पसंद होते हैं मुझे matte bronzers भी पसंद आते हैं क्योंकि मुझे बिल्को भी पसंद नहीं है कि मैं अपनी face पर shimmery bronzer को use करूं और प्लस वो teddy जो है just giving me child-like vibes I am not interested in this as well price wise अगर मैं बात करूं तो of course यह two-faced है cheap pricing तो होगी इसकी तो जितने भी products है वो two-faced के brand के साफ से pricing जो है वो सही है और मेभी आप इसे sale में लेकर try करना चाहें क्योंकि हो सकता है at least eyeshadow के लिफ मैं कह सकती हूं eyeshadow palette जो है वो अच्छा निकल सकता है क्योंकि two-faced के eyeshadow palettes की quality अच्छी होती है lip injection काफे लोग ने try किया है तो maybe if you are really interested you can try और bronzer अगर आपको पसंद है sun-kissed bronze look और it's your cup of tea कि आप ऐसे shimmery bronzer को use करें it's fine it's just that maybe sale पर आप इन लोग को इन side products को purchase करना पसंद करें I would say so मैं इसमें से एक भी चीज परचेज नहीं करने वाली हूं अब हम बात करेंगे Urban DK की तो Urban DK ने एक नया powder release किया है जो कि है All Nighter Family में एक addition The All Nighter Lightweight Loose Setting Powder by Urban DK A lightweight vegan face powder with a softening translucent matte finish that sets makeup, smooth skin and minimizes shine all day long It retails for $33 और to be honest Urban DK का All Nighter Setting Spray मैंने यूज किया है I like it I really like it और बात करूं Urban DK की तो ऐसे brand मैंने Urban DK से बहुत ही कम products यूज किया है Lipsticks यूज की है, Midnight Cowboy Glitter Liner यूज किया हुआ है और All Nighter Spray That's it To the best of my knowledge मेरे पास इतने ही products है Urban DK से Urban DK मुझे एक्साइट नहीं करता है ना अट्रक्टिव लगता है When it comes to face products I don't know why पर बात करूं मैं इस translucent powder की तो packaging wise यह अच्छा लग रहा है और it will take care of the oiliness So summer season आ ही गया है लगभग और अगर आपकी oily skin है Maybe आपके लिए यह powder अच्छा थाबित हो मैंने इस powder को लेकर जादा reviews नहीं देखे हैं YouTube पर या फिर बैसे भी तो मैं यह नहीं बता सकती कि यह कितना अच्छा है पर हां यह product अगर आप try करना चाहते हैं तो आप try करें Again मैं तो यही कहूंगी कि आप sale पर purchase करें You'll feel good, let me tell you Sale पर purchase किया और make-up It feels really good अएक बर try करना पर overall मैं इस product में इंट्रेस्टेड नहीं हूँ क्योंकि में पास already Maybelline का Fit Me loose powder है and I absolutely enjoy using it और इसके लाबा Wet n Wild का loose powder है Modify का loose powder है, RCM का loose powder है तो इतने सारे loose powder है मेरे पास हाँ high-end में मेरे पास एक भी loose powder नहीं है पर somehow मैं जैसे पहले बता रहे थी कि मुझे वैसे भी बंडीके के face products में अभी इंट्रेस्ट नहीं है तो इसलिए मैं इसे purchase करने नहीं वाली हूँ अब हम बात करेंगे मेरे favorite makeup brand की जो की है Huda Beauty Huda Beauty कल यानि की 5th में को release कर रहे हैं तीन दिफ्रेंट ग्लो पालेट्स और ट्रेंट मूड वन पर नहीं है Glow Obsessions Highlighter Palettes फिच विल बालेबल ओनलाइं Pocket Size Face Palettes Mini Versions of the Original Highlighter Palettes But with a Glitzy Modern Twist Each palette features 4 shades You can blush, low light and highlight your way to a natural golden hour glow Effortlessly easy to use The creamy yet lightweight texture blends out seamlessly upon application To create a subtle sheen or a defining dewy shimmer There are 3 different variants $29 ka होगा एक एक palette और इसके जो वेरियंस है वो है Light, Medium and Rich And Face Glow Highlighter Brush ये लो रिलीस करें है जो की $23 ka होगा To be honest, recently Colourpop ने एक Blush Palette रिलीस किया था ठीक है वो Blush Palette बहुत ही अच्छा लग रहा था देखने में और मेरे पास अलड़ी sufficient products है इसलिए मैंने सोचा कि मैं उस Blush Palette को अभी तो purchase नहीं ही करने वाली हूँ बात करूँ Huda Beauty की तो Huda Beauty के products अच्छे होते हैं और मुझे अभी तक मैंने Huda Beauty का जितना याद आ रहा है मुझे एक भी paste product तो यूज नहीं किया है जाहे वह foundation हो या इनका जो contour product है वह हो या highlighter हो तो या this mini version of the actual highlighter palette sounds interesting to me मैं जूटने कोँगी मुझे ने पता color pop वाला मुझे इतना attractive नहीं लग रहा था या क्या बात थी वो blush palette था with one highlighter at least मुझे लगता है उसमें एक highlighter भी है और यह जो है यह पूरा highlighter palette है पर इसमें एक I believe इनोंने मेंचिन किया हुआ है कि creamy formula वाला highlighter भी है so I'm not really sure even though I'm attracted towards the packaging and the color layout अभी मैं यह नहीं बता पाऊंगी कि मैं actually इसमें कोई भी variant try करूंगी so it's a very dicey situation for me maybe I'll purchase one of these palettes अब हम बात करते हैं benefit cosmetics की तो benefit ने अपना एक नया product launch करने का announcement किया है और trendmode1 के Instagram handle पर हुम है उन्होंने mention किया हुआ है कि वो Hoola Glow करके एक product release कने वाले है Hoola Glow Shimmer Powder Bronzer by Befit Cosmetics तो मुझे लगता है summer season आने वाला है तो हर दूसरा brand Glowee Bronzer, Blusher, Highlighter, Release कर रहे है and this one is no different इसकी जो description है वो कुछ इस तरह है a powder bronzer that combines Hoola's curl favorite natural bronze shade with the super fine satin shimmer for a radiant sheen that looks lit from within limited edition super fine shimmer natural bronze shade with super fine pearls scent pigments which will retail for $30 तो अभी recently मैंने Hoola का bronzer पर्चेस किया था जो कि curl favorite है काफी famous product है और मैंने अभी उसे try नहीं के है मुझे वो try करना है और तप ही मैं आपको बता पाऊंगी कि मुझे Hoola bronzer पसंद है या नहीं यह जो है यह काफी अच्छे shades लग रहे हैं इसके 5 different shades यहां पर इन्होंने mention किया हुए and somehow मुझे first impressions कि अगर मैं बात करूं तो इसमें shimmer दिख रहा है क्योंकि यह Hoola glow है right again it's a shimmery bronzer at least picture में ऐसे ही लग रहा है मुझे देखके कि इसमें हलके shimmery particles हैं अब मुझे यह पता नहीं कि कितना जादा overpowering होगा वह shimmer particles क्योंकि swatches में देखने पर तो यह matte लग रहे हैं okay so can't say to be honest अभी मेरे पास Hoola bronzer है और मैं उसे ही use करूंगी तो इसे मैं फिलहाल purchase नहीं करूंगी फिलहाल क्या मुझे नहीं लगता कभी मैं इसे purchase करना पसंद भी करूंगी कि मुझे shimmery bronzers वैसे भी पसंद नहीं है इसलिए और price wise $30 जो कि benefit cosmetics की brand के हिसाब से ही pricing है again I'm not up for paying $30 क्योंकि already a full price pay कर के मैंने Hoola bronzer purchase कर रखा है उसको use कर लूँ वही बड़ी बात लग रही है मुझे I'm not going to purchase this product and one more thing hoola glow का जो release date है वो है 5th में तो just in case आप interested है तो आप इस product को जबू से try करिएगा अब हम बात करते हैं Charlotte Tilbury की जो की एक काफी expensive brand है और कल favorite brand है यह भी अपना एक नया collection release कर रहे है instant look of love palettes which will be retailing for $75 each instant look of love in a palette in glowing beauty instant look of love in a palette in pretty blushed और यह जो है आपको दो different variants में मिल रहे हैं और medium to deep skin tones के लिए या फिर fair to medium skin tones के लिए यह palettes होंगे तो मैंने अपने चानल पर recently आपके साथ शेया किया था कि मैंने शाले तुलब्री का एक eyeshadow palette purchase किया है और जब मैंने उन eyeshadows को पहली बास swatch किया था तो I was really disappointed I was not at all happy क्योंकि वो ऐसे अगर eyelid topper भी मैं मानूं तो भी वो कम pigmented थे तो यह बात मैंने आपको सिर्फ reference के लिए बताई है coming to this palette तो इस palette में आपको bronzer, blusher, highlighter और eyeshadows सब कुछ मिल रहा है और setting powder भी मिल रहा है which is good बहुत ही अच्छी बात है यह लेकिन यह काफी expensive product है for 75 dollars यह बहुत ही ज़्यादा luxurious brand है मुझे नहीं लगता कि मैं इस product को purchase करूंगी क्योंकि एक यह expensive है दूसरा, I'm not sure about the quality of the eyeshadows और any other product जो की इस palette में है क्योंकि मेरा experience eyeshadow palette के साथ जादा अच्छा नहीं रहा तो मैं इसमें जादा interested हो ही नहीं और हम अगर मैं बात करूं shade range ही तो यह palettes जो है यह medium skin tones या fair to medium skin tones के लिए appropriate है मुझे लगता है deeper skin tones के लिए यह palettes appropriate नहीं है क्योंकि shades जो है वो deep enough नहीं है और मुझे नहीं लगता है कि यह deeper skin tones के लिए appropriate है अब हम बात करेंगे एक और luxurious yet expensive brand की जो की है Pat McGrath तो वो अपना the divine blush collection release कर रहे हैं यह बहुत ही jelleries हो जाएगा trend move 1 पर उन्होंने mention क्या हुआ है 9 silky divine blushes that enliven the skin with blooming buildable color permanent so it will be a permanent addition to their whole collection divine rose और इन्होंने 9 different shades mention क्ये हुए है plus limited edition होंगे जो products मैं भी बताने वाली हूँ Venus in Pliors, Luxe Quad, a divine glow highlighter, new matte trans lipstick and brim lover two shades of lip fetish divine type penile lip shine and divine rose 2 and plush 7 lust gloss in earth angel, permagill and permagel, ultra lip penicillin structure और यह जल्द ही release होने वाल है बात करो divine blushes की तो काफी अच्छे shades लग रहे है at least pan में तो देखने से shades बहुत ही जादा प्यारे लग रहे हैं pigmented भी लग रहे हैं उनका जो pattern है या जो embossed flowers है या lines है वो काफी attractive लग रहे हैं और swatches देखकर भी ऐसा लग रहे हैं कि ये product जो है या ये shades काफी pigmented हो सकते हैं Pat Mcgrath की eyeshadow palettes काफी अच्छे होते हैं और इस collection में भी ये एक quad रिलीस कर रहे हैं तो भी honest मुझे वो quad जादा इंट्रेस्टिक नहीं लगा बहुत ही basic और neutral लग रहा है बात करूँ lip products की तो मेरे पास औरड़ी एक lipstick है Pat Mcgrath की and I'm happy with it मुझे जादा lipsticks परशीज नहीं करने हैं Pat Mcgrath से क्योंकि ये काफे expensive brand है और पता नहीं इसका जो इन्होंने shade mention किया हुआ है या फर trend mode 1 पर जो lip products के picks हैं वो जादा attractive नहीं लग रहे हैं problem picks में नहीं है problem products में भी हो सकती है Shades are not really attracting me और highlighter की बात करो तो ऐसे highlighters मेरे पास हैं so as a brand में भी Pat Mcgrath को मैं अभी try करना ही नहीं चाहती इसलिए मैं interested भी नहीं हूँ इतने सारे पैसे देकर इतने expensive products को purchase करने के लिए मुझे nail polish apply करना बहुती जाद अच्छा लगता है और मेरे पास काफी nail polishes हैं जेने मैं raglally use करती हूँ और मैं अब एक interesting collaboration की बात करने वाली हूँ यह है Sally Hansen X Disney Cruella Collection तो Cruella से inspired इन्होंने shades release किये हैं आपको इसमें black, red, blue ऐसे shades मिल जाएंगे और Sally Hansen की जो nail product की quality होती है वो मुझे बहुत ही अच्छी लगती है काफी pigmented होती है और long lasting भी होती है मेरे पास कुछ products है, nail care products और nail polishes है Sally Hansen की and मेरे family को भी बहुत अच्छा लगता है यह brand to be honest, ऐसे shades आपको market में मिल जाएंगे of course Sally Hansen is Sally Hansen आपको Sally Hansen as a brand अगर अच्छा लगता है तो definitely आप इस collection में से at least एक nail paint जादू से try करिएगा और मैं इस लिए इस collection में से कुछ नहीं purchase कर रही क्योंकि मेरे पास ऐसे shades है अब हम बात करेंगे Juvia's Place की तो Juvia's Place ने अभी recently एक नया collection launch किया है जो कि है bronzed collection और इसमें आपको मिल जाएंगे bronze rustic acid palette $14 का bronze duo bronzer $18 का और bronze lip gloss $13 each दो different shades है bronze mini liquid lipsticks $10 की एक lipstick मिल जाएगी और 3 different shades है bronze lip liner और इसका price होगा $10 काफी अच्छा और deep skin tone friendly collection लग रहा है मुझे of course light to medium to deeper skin tones यह सबके लिए लोग ने face palette release किया है eyeshadow palette is very basic और यह हर skin tone को suit करेगा lip products yet again browns तो brown shades हैं और काफी अच्छे लग रहे हैं वो shades जो bronzer palette है वो जो bronze duo bronzer है जो $18 का एगा और उसमें आपको अच्छे shades मिल जाएंगे काफी variety है shades की और overall collection light से deeper skin tones को अच्छा लग सकता है price point के हिसाब से मैं बात करूं तो यह ठीक है और जो bronzer है उसका price $18 है मुझे इस पिक्चर में देखने पर तो यह bronzer duo का size छोटा लग रहा है पर पता नहीं जूवियस प्लेज के जो पालेट होते हैं जूवियस प्लेज के जो पालेट होते हैं और $18 के हिसाब से सही हो फर नौ मुझे बस pan size समझ नहीं आ रहे कि कितना बड़ा होगा और कैसा होगा या फिर यह duo जो है वो कितना छोटा होगा या कितना बड़ा होगा बिसिकली मैं size पतानी लगा पारी हूं जूवराल अगर प्रोडॉक्स जो है अफी इंड्रेस्टिंग है चाहे वो लिप्लॉस हो लिप्स्टिक्स घृषडपलेट हो या फिर ब्रॉड़ुस हो रहले नाएस कलेक्शिन congratulations to Juvia's and I'm looking forward to try at least one product from this collection maybe it can be a bronzer duo or lip products either lip gloss or lipsticks we are talking about new makeup products and we don't talk about Colourpop, so how can it be? so Colourpop's Super Shock eyeshadows are very popular and popular products so Colourpop is going to go for your Super Shock eyeshadows and the new spring 2021 collection is released you will get different shades here at least here on the trend mode 1 Instagram handle there are 9 different shades, it looks pretty good I have a shade of Moon Daisy Periwinkle or Duochrome bluish shade it looks good besides that, I don't look so good because I have such shades plus it hasn't been launched it is May 4th so it will be getting released soon like this this is a good way overall these shades are good and they are very pigmented not matte shades these are all shimmery shades and they are very good so if you have any shade or any shade you will have any interest in your collection then you will have a comment to add more so that the name of the video is also that this video is good if you have any other videos then you will have the same I request that you can go and get me and support me and subscribe to me and don't forget to click on the bell button so that when I upload your video if you will get a notification if you can subscribe to my channel and thank you very much I will now be happy that my content will be with this video and I will be happy and I will see you soon टेके बाई बाई बाई